Hello and welcome to the studio traders. Tata Motors को आज हमने ट्रेड किया था। इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था, जैसे लोअर टाइम फ्रेम पर मार्किंग्स वगैरह देख सकते हैं आप। इसको हमने अपने ग्रुप में भी शेयर कर दिया था मॉर्निंग में, जब हम ट्रेड करने से पहले ही शेयर कर दिया था इसको। हायर टाइम फ्रेम पर इसको एक बार देख लेते हैं। देखिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट कैंडल्स थी प्रीवियस, जो सबसे बड़ी एक ग्रीन कैंडल हमारी फॉर्म होती है, ये वाली जो ग्रीन कैंडल, इसके लो पर ही हमने आज अपने टारगेट्स बुक किए थे। लोअर टाइम फ्रेम पर जा कर के ये वाले जो स्विंग्स थे, यहाँ पर हमने अपने प्रॉफिट्स जो सपोर्ट पॉइंट्स थे, सपोर्ट और स्टॉप loss वगैरह देखा था। इससे पहले हम लोग अपनी ऑर्डर बुक देख लेते हैं। सो लॉग इन करते हैं जल्दी से पहले, espresso and log in. Okay, काफ़ी अच्छा ट्रेड रहा था आज का वैसे। एंड दो दिन से मार्केट हमारी साइडवेज पड़ी हुई थी। Okay, position book, position order book open करते हैं। देखिए ऑर्डर बुक में टोटल क्वांटिटीज़ जो आप देख सकते हैं एक हज़ार आठ सौ अट्ठारह क्वांटिटीज़ के साथ हमने टाटा मोटर्स को शॉर्ट किया था। एंड दूसरा एक ऑर्डर आप डाउन साइड की तरफ देख रहे होंगे टाइटन का। टाइटन के अंदर मॉर्निंग में हमने एक एंट्री ली थी अपनी तीन सौ चौवालीस क्वांटिटीज़ के साथ हमने एंट्री लेने की कोशिश की थी। सो, अभी इसको भी डिस्कशन करेंगे इसके चार्ट्स के ऊपर। सो, एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं हम लोग। परफेक्ट। सो दो हज़ार तीन सौ बत्तीस रुपये जीरो पाँच के पैसे पर हमको एंट्री चाहिए थी, बट रिट्रेसमेंट नहीं होने की वजह से हमने ट्रेड नहीं लिया था। सो, उस वक्त जो टाटा मोटर्स हमको इसका एक बहुत अच्छा कॉम्पिटिटर लगा, सो हमने टाटा मोटर्स को आज के दिन ट्रेड किया था। एक अच्छा risk and reward Tata Motors हमको दे करके गया था। पोजिशन बुक में देखेंगे ओवरऑल जो आज का हमारा प्रॉफिट है एटीन थाउजेंड प्लस का हमारा प्रॉफिट रहा। एंड एक डिसेंट प्रॉफिट, एक डिसेंट are are ratio हमको आज टाटा मोटर्स ने शो किया। काफ़ी समय से मार्केट अपनी साइडवेज पड़ी थी, मतलब कल भी और कल से पहले भी मार्केट पूरी तरह से साइडवेज पड़ी थी। तो साइडवेज मार्केट में बहुत कुछ ज़्यादा बड़े प्रॉफिट्स हम लेकर के नहीं गए, लेकिन हाँ स्टॉप लॉसेस को सेव करके गए, इसी से थोड़ा सा सेटिस्फेक्शन मिला था। एंड आज अच्छी मार्केट ने गिरावट दिखाई थी। और टाटा मोटर्स के चार्ट्स के ऊपर चलते देखिए टाटा मोटर्स के चार्ट को बहुत डीप में हम लोग आज डिस्कशन करेंगे। उससे पहले टाटा मोटर्स को हम समझेंगे हायर टाइम फ्रेम पर और लोअर टाइम फ्रेम पर। देखिए जितनी भी मार्किंग्स हैं हमारी, जितनी मार्किंग्स हैं हम इनको करते हैं डिलीट। और गैप अप जो प्राइस हमारा हुआ है थर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर को, यहाँ से हम प्राइस को रीड करने की कोशिश करेंगे। डाउन से अप साइड की तरफ जो हमारा प्राइस आया है विदाउट एनी गैप अप आया था, बहुत सिंपल वे में हायर हाइज हायर हाइज लगाते हुए चलाया था। बट यहाँ पर ऐसा क्या हो गया कि सीधे गैप अप कर दिया गया। अब गैप अप किया है तो प्राइस देखिए उसी रेंज के अंदर ही हमारा ट्रेवल कर रहा है, इस रेंज के एग्जैक्ट अंदर ही अंदर हमारा प्राइस ट्रेवल कर रहा है। आज जिस तरह के मूवमेंट्स टाटा मोटर्स के अंदर हमें मॉर्निंग में लगे थे और जिस तरह की वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट हमें टाटा मोटर्स ने वॉल्यूम मॉर्निंग में दिखाया था, उम्मीद थी कि प्राइस इस रेंज तक गिर सकता है। अब क्योंकि जिस रेंज पर है और four thirty five point five zero ये एक रेंज बड़ी है, गिरने को गिर सकता है, बट ऑब्वियस नॉर्मल मार्केट के अंदर हम देखें तो इतना बड़ा मूव एक ही दिन में दिखाना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं लगा हमको। तो हमने क्या किया, ये वाली जो कैंडल थी इसका जस्ट लो मार्क किया था टारगेट्स के लिए अपने।
एग्जैक्ट लो भी मार्क ना करते हुए थोड़ा सा बफर दे करके हमने अप साइड की तरफ अपने टारगेट्स यहाँ कहीं पे टारगेट्स बुक किए थे, थोड़ा सा बफर दे। टाटा मोटर्स का हायर टाइम फ्रेम का प्राइस एक्शन क्या हुआ था, सिंपल सा एक नज़रिया इसके अंदर अपने रखिएगा कि प्राइस को अगर गिरना है तो उसके पास एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होना चाहिए और अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो इंपॉर्टेंट एक सपोर्ट पॉइंट होना चाहिए। ये दो तो कंपलसरी ही होते हैं। अगर आपको अपना प्राइस अपनी इन रेंजेस पर नहीं मिल रहा तो उस दिन अगर आप ट्रेड नहीं करोगे तो कोई बुरी बात नहीं है। यहाँ पर देखिए कि प्राइस हमारा एक लो लगा देने के बाद में जब अप साइड की तरफ गया था, ये एक लो लगा था, लो लगा देने के बाद में प्राइस हमारा सीधे अप साइड की तरफ गया है ना, और अप मूव दिखाते दिखाते, क्योंकि ये देखिए ये एक गैप अप की कैंडल है, काफ़ी वॉल्यूम के साथ प्राइस अंदर सस्टेन कर रहा था और पूरी तरह से साइडवेज मूवमेंट, पूरी तरह से साइडवेज मूवमेंट। इस ट्रेंड को अगर हम डिलीट करते हैं और यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन, इसको बहुत इत्मीनान से और आराम से समझने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि पहले भी हम बता चुके हैं आप लोगों से कि मेरे अंदर वो टैलेंट नहीं है कि जल्दी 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 हम सारी चीज़ें क्लियर करते हैं। काफ़ी मेहनत लगती है कोई भी टॉपिक अगर हम क्लियर करना चाहते हैं तो, बट जितनी मेरी मेहनत होती है उस हिसाब से आप लोगों से हमें कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलता। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को कमेंट्स करें, जिससे कि थोड़ा सा अप्रिसिएशन हमको मिलता है और पावर्स मिलती हैं हमको कि आगे जो भी डिस्कशन हम आपसे करें, फिर जो चार्ट्स की रीडिंग आपके साथ हम करते हैं उसको और अच्छे से कर सकें। तो ये आपकी ड्यूटी बनती है। वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, जितना हो सके अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए, क्योंकि कोई भी अगर देखेगा तो उसको कुछ नुकसान नहीं होगा, कुछ ना कुछ उसको फ़ायदा ही होगा। ओके, सो आगे बढ़ते हैं एंड देखिए प्राइस हमारा डाउन से ही अप साइड की तरफ गया। इसके बाद में क्या हो रहा था, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक दो तीन चार ऐसा क्या हुआ था कि प्राइस इस रेंज के नीचे नहीं जा रहा है, इस रेंज के नीचे क्यों नहीं जा रहा है, और तीन दिन से प्राइस हमारा उस रेंज में ही क्यों फंसा हुआ है, एक दो तीन। और जो प्राइस अप से डाउन साइड की तरफ गिरा है तो, तो ये अच्छा गिरा था, अच्छा गिरा इन the sense कि देखिए इसने अपने जो सपोर्ट्स थे उनको ब्रेक किया था, ये वाले सपोर्ट्स जो थे उनको ब्रेक किया था। अभी एक रेंज को प्राइस हमारा ब्रेक कर रहा है, देखिए एक रेंज को ब्रेक किया, ये एक स्विंग बना, हाई लग गया, हाई ये जो भी हाई था हमारा प्रीवियस स्विंग्स को इसने ब्रेक नहीं किया था, और डाउन साइड की तरफ हमारा प्राइस निकला, मतलब एक लोअर लो फॉर्म हुआ। अब लोअर लोज लगने शुरू हो गए, हाइस प्रोटेक्ट हो रहे हैं जिसने गैप अप किया था हमारा। अब उससे पहले क्या हुआ था कि प्राइस ने अपने इन वाले स्विंग्स को ब्रेक किया था, है ना, स्विंग को ब्रेक किया। ब्रेक कर देने के बाद में प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया और इस कैंडल के लो पर ही सपोर्ट्स फॉर्म करने लगा। ट्वेंटी सेकेंड की कैंडल के लो से ही यहाँ पर देखिए कि लोस फॉर्म होने लगा, यानी कि सपोर्ट्स फॉर्म होने लगा। अब ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की कैंडल का एक तो हमारा लो पॉइंट ये था, और उसके बाद में हम देख रहे हैं कि कुछ इस रेंज पर ही प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ निकलने की कोशिश इससे पहले भी इसने की थी, देखिए, बट क्या हुआ था, रिजेक्शन मिला, प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, रिजेक्शन मिला, प्राइस अप साइड की तरफ चला गया। मतलब कि कहीं ना कहीं यहाँ पर बायर्स एक्टिव है, अब इनका क्या काम हो सकता है कि अगर यहाँ पर हमारे बायर्स एक्टिव हैं तो ये लोग क्या कर सकते हैं, प्राइस जैसे ही नीचे आएगा वो उसको अप साइड की तरफ ढकेलने की कोशिश करेंगे, ऊपर की दिशा में ले जाने की कोशिश करेंगे। ओके, यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट कैंडल मेरे लिए निकल करके आती है वो ये वाली कैंडल होती है ना, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर की। ये मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट कैंडल थी आज के intraday trading सेशन के लिए, और सपोर्ट फॉर्मेशन के लिए ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल एक बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल थी। अगर इस रेंज को प्राइस हमारा ब्रेक कर देता है, वॉल्यूम्स के साथ ब्रेक करता है, तो बहुत ज़्यादा चांस होगा कि इन सपोर्ट्स को भी प्राइस ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ आए और इस रेंज के नीचे तक चला आए। I think समझ रहे होंगे। ये वाली जो हमारी कैंडल है थर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल, इसके डाउन साइड तक प्राइस हमारा निकला है। अब यहाँ पर देखिए क्या किया है मार्केट ने। अब इन तीनों लाइंस को याद रखिएगा कि यहाँ पर हमें ब्रेकआउट स्किन कैंडल्स का कैच करना था आज के दिन, इन वाली कैंडल्स का। ये candle twenty fifth of October की कैंडल मेरे लिए इंपॉर्टेंट कैंडल थी। अब क्यों इंपॉर्टेंट है, इसका अपना एक सिग्निफिकेशन, इसका अपना एक इंपॉर्टेंस होता है intraday सेशन के दौरान। तो इस कैंडल को जैसे ही हमने आइडेंटिफाई किया, इस कैंडल के लो पर ही हमें अपने फॉर्मेशंस देखनी है। इन्हीं कैंडल्स में जितने price actions, important price actions हैं लोअर टाइम फ्रेम के, वो इसी रेंज पर हमको, यानी कि four seventy three point two five पर ही देखने हैं। ओके, और अप साइड की ये रेंज याद रखिएगा four seventy eight point four zero की। इतनी सारी लाइंस हो गई हैं। अब कोई भी ट्रेड या फिर कोई भी एग्जीक्यूशन हम करने जाते हैं, ऐसा नहीं है कि लोअर टाइम फ्रेम पर गए, हमारा बस मन हुआ और हमने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। उससे पहले काफ़ी प्लानिंग करनी पड़ती है। जैसे कि यहाँ से देखिए हमने प्राइस को रीड करना शुरू किया, यहाँ से रीड करना शुरू किया। I think आपको समझ में आया होगा कि इन कैंडल्स की इंपॉर्टेंस क्या है। जबकि ट्रेड जो हमने एग्जीक्यूट किया है वो फोर सेवेंटी टू की रेंज के थोड़ा सा ऊपर था, यानी फोर सेवेंटी टू पर ही हमने अपने सारे ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए थे। लेकिन रीड करने के लिए तो हमें सब कुछ देखना होगा ना, ये क्यों कैंडल्स हैं, क्यों इतनी सारी विक्स बनी है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट कैंडल्स हमारी कौन सी हो सकती है, गैप अप किया है मार्केट ने तो सपोर्ट कहाँ से ले सकती है। जैसे कि गैप अप गैप डाउन जो होता है, गैप अप या फिर गैप डाउन की जो रेंज बनती है वो मेरे लिए एक सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस बन जाती है। फिलहाल ये टॉपिक के बाहर की चीज़ हो गई, इसको बाद में कभी डिस्कशन करेंगे। अब देखिए हायर टाइम फ्रेम पर इतनी सारी रेंजेस हो गई। अब चलते हैं हम लोअर टाइम फ्रेम की जो इंपॉर्टेंट रेंज थी हमारी four seventy three point two five की, क्या इसका ब्रेकआउट किया गया था? जी हाँ, इस रेंज का ब्रेकआउट वॉल्यूम्स के साथ किया गया था। उस वक्त जो वॉल्यूम आई थी हमारी पूरे दिन से सबसे ज़्यादा की वॉल्यूम थी इस वाले रेंज में। आप इसको देख सकते हैं। इस कैंडल की वॉल्यूम कितनी थी, नाइन ट्वेंटी फाइव की वॉल्यूम कितनी थी, two point zero one seven, और इसकी जो वॉल्यूम थी टू पॉइंट थ्री फोर की वॉल्यूम थी, यानी कि पूरे दिन की सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आई थी। कल से अगर हम कंपेयर करते हैं तो कल से या फिर उसके एक दिन पहले से तो सबसे ज़्यादा वॉल्यूम है ही, वो आज के दिन की भी सबसे ज़्यादा वॉल्यूम थी। यानी कि हमारी एक इंपॉर्टेंट रेंज को, इंपॉर्टेंट पॉइंट को वॉल्यूम एक्शन के साथ यहाँ पर रिलीज़ किया गया, ब्रेक किया गया। अब हम क्या कह सकते हैं कि मेरा फोर सेवेंटी थ्री की ये जो रेंज है ये हो चुकी है ब्रेक, वॉल्यूम्स के साथ ब्रेक हुई है। अब प्राइस के अंदर जो हमें एंट्री लेनी अपनी इस रेंज के पास में लेनी है, ओके, ब्रेकआउट हो जाने के बाद में प्राइस देखिए सीधे हमारा गिर गया, है ना, सीधे गिर गया। अब जो वापस से रिट्रेस करने के लिए प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया था, तो दोबारा में जब प्राइस हमारा four seventy three point two five पर पहुंचा था तब हमने यहाँ पर इसके अंदर एंट्री ली थी। उस वक्त जो हमको इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट कैंडल नजर आई four seventy three point two five, four seventy three point two five को एक्चुअली हमने अपना स्टॉप loss रखा। इस वाले पॉइंट को हम कर देते हैं डिलीट। इन सभी लाइंस को याद रखिएगा कि कहाँ से कौन सी लाइन हम लेकर के आ रहे हैं। अभी अगर हम हायर टाइम फ्रेम पर आपको नहीं समझाएंगे या फिर लोअर टाइम फ्रेम पर किसी लाइन को नहीं समझाएंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि हम कौन सी लाइन कहाँ से लेकर के आ रहे हैं और आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो लाइंस को याद रखिएगा। Four seventy three point two five ये हाई टाइम फ्रेम की अपनी लाइन थी। हमने एक्चुअली क्या किया, इस रेंज को अपना स्टॉप loss बनाया। एंट्री लेने के लिए जो पॉइंट हमको उस वक्त समझ में आ रहे थे, अब क्योंकि इस एक कैंडल का जो हाई है हमारा, ये देखिए इस कैंडल का हाई हमारा कितना है four seventy three point three five, इस वाली कैंडल का जो हाई है, तो एग्जैक्ट जो हमारा स्टॉप loss बना वो four seventy three point three five का हुआ। उसी रेंज को, उसी लाइन को हमने क्या किया, दस पैसे थोड़ा सा अपसाइड की तरफ शिफ्ट कर दिया, इसको बना लिया अपने स्टॉप loss. और जो एंट्री हमने ली four seventy two point two five पर हमारी एंट्री थी, four seventy two point two five, ये मेरा एंट्री पॉइंट बना। अब इस रेंज पर हमने क्या किया कि प्राइस जब सेवेंटी थ्री को, क्योंकि उसने ब्रेक कर दिया है, अब जब प्राइस ब्रेकआउट करके वापस इस रेंज की तरफ जा रहा है तब हमने यहाँ पर अपनी इसके इसके अंदर एंट्री ले ली। ओके, ये जो रिट्रेसमेंट का जोन बना ये अपना एंट्री का पॉइंट था। अब प्राइस देखिए एक सपोर्ट से उठ करके अप साइड की तरफ आया है। इसको याद रखिएगा कि हमने क्या कहा था कि यहाँ पर ब्रेकआउट्स में किस कैंडल की किस रेंज के कैच करने, four sixty seven point seven zero के ब्रेकआउट्स हमको देखने थे, यहाँ से हमको ब्रेकआउट देखने थे। इससे क्या पता चलता है, प्राइस की या फिर लेवल की इंपॉर्टेंस पता चलती है। हमने पहले भी आपको बता रखा है कि कोई भी एक पॉइंट जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट रेंज है, तो वहाँ पर वॉल्यूम्स की ज़रूरत हमको पड़ेगी ही पड़ेगी। देखिए कितनी स्पीड से प्राइस डाउन साइड की तरफ आया है और वॉल्यूम्स के साथ प्राइस ने इसको कर दिया ब्रेक। हमने क्या किया, इस रेंज का ब्रेकआउट हो गया। अब ब्रेकआउट हो जाने के बाद में देखिए प्राइस यहाँ पर आया, सपोर्ट लिया, वापस अपसाइड की तरफ चला गया, यानी कि यहाँ पर बायर्स हो सकते हैं ना, बायर्स ही प्राइस को अपसाइड की तरफ लेकर के गए। हमने क्या किया, अप साइड की तरफ अपनी एक एंट्री ली, स्टॉप loss I think आपको समझ में आए होंगे, और दोबारा से जो प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ गिरा है तो ये वाले जो पॉइंट थे हमारे sixty three point three five, exact sixty three point three five की जो रेंज थी हमारी, इसको मार्क कर लेते हैं, ये वाली। यहाँ पर आप जब दस बजकर चालीस मिनट की कैंडल का लो देखेंगे वो आपको four sixty three point three five ही नज़र आएगी। और आज का जो हमने प्रॉफिट अपना बुक किया था exact four sixty three point three five पर ही अपने टारगेट्स को बुक कर लिया था।
यहाँ से प्राइस हमारा फिर अपसाइड की तरफ चला गया था और वहाँ से वापस आ जाने के बाद में देखिए इसने क्या किया कि अपना ये वाला भी लो ब्रेक कर दिया। यहाँ पर ज़रूरी क्या है, अपनी एनालिसिस, आपका एक्सपीरियंस क्या बोलता है आपसे, क्या आपको कंफर्मेशंस लेनी आती हैं, क्या प्राइस को रीड करना आता है। अभी जितने भी मेथड्स हमारे पास हैं कोशिश करते हैं कि उसको डे बाय डे और अच्छी तरह से इंक्रीज़ करें और अच्छी तरह से उसके अंदर इंप्रूवमेंट लाएं और अच्छी तरह से हमारे जो एक्यूरेसी है वो बढ़े। तो हमेशा आपके सिस्टम में ये एक पॉइंट होना चाहिए कि कहीं से भी हम उसको इंक्रीज़ कर सकें, उसके अंदर एक स्टेप हम आगे जाने की कोशिश करें। ज़रा सा अप मूव आया देख करके डर नहीं जाना, ज़रा सा डाउन मूव आया देख करके डर नहीं जाना। अपने एनालिसिस के ऊपर आपको विश्वास होना चाहिए, भरोसा होना चाहिए, आप कर ले जाओगे। थोड़ी सी मेहनत कीजिए, थोड़ा सा समय दीजिए, मार्केट में इन्वेस्टमेंट कीजिए समय के साथ, एजुकेशन के ऊपर थोड़ा सा अपना इन्वेस्ट कीजिए, बुक्स पढ़िए अच्छी अच्छी। ओके, एंड चैनल पर अगर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसी तरह के और प्राइस एक्शंस में जितना भी हो सकता है धीरे धीरे हम आप लोगों के साथ कुछ ना कुछ शेयर करने की कोशिश ही करते रहते हैं। ओके, सो आज की ओवरऑल एनालिसिस अपनी ये थी। और बैंक निफ्टी का देखिए मॉर्निंग में एक ट्रेड हमने आप रेंज आप लोगों के साथ शेयर की थी, ये भी रेंजिंग की इंपॉर्टेंट पॉइंट था। बहुत पुरानी रेंज का ब्रेकआउट आज बैंक निफ्टी ने किया था। हायर टाइम फ्रेम पर आप देखें तो देखिए बहुत पुरानी रेंज का ब्रेकआउट आज बैंक निफ्टी ने किया था। ओके, तो इस रेंज से भी प्राइस अपना अच्छी तरह से डाउन साइड की तरफ ब्रेक हुई थी। जैसे ही प्राइस इस रेंज के नीचे की दिशा में आ गया था, एक्चुअली जो मार्किंग हमने आप लोगों को भेजी थी वो इस रेंज के पास की थी। हमने वॉइस मैसेज भी आप लोगों को किया था कि you can short कि अगर मार्केट डाउन साइड की तरफ आपकी सस्टेन कर जाती और सपोर्ट्स ब्रेक होती। एग्जैक्ट यहाँ पर देखिए मार्केट आपकी सस्टेन की है। अब बैंक निफ्टी ट्रेड करने में मेरा कोई ऐसा इंटरेस्ट नहीं, क्योंकि इसमें अभी हम मनी मैनेजमेंट नहीं कर पाते हैं अपना। तो <laughs> ट्रेड हमने किया है अपने टाटा मोटर्स में और चार्ट हमने जबकि इसके शेयर कर दिए थे आपको। दूसरा जो एक था हमारा टाइटन था। अभी टाइटन के अंदर भी आप लोगों को आपने देखा था अभी ऑर्डर बुक के अंदर जो जो ऑर्डर हमारा लगा था two double three two point zero five पर, यहाँ पर देखिए ये एक इंपॉर्टेंट कैंडल थी जहाँ पर हमें एंट्री चाहिए थी, बट प्राइस ने क्या किया कि जैसे ही रेंज के नीचे इसने ब्रेकआउट किया ये नीचे निकल गया। हम कंफर्मेशंस का वेट करते रह गए और प्राइस नीचे की दिशा में निकल गया। एंट्री ने जो एंट्री हम लेना चाहते थे वो कैंसिल कर दी। वापस देखिए प्राइस बाद में अपसाइड की तरफ गया था, लेकिन तब तक हम टाटा मोटर्स के अंदर अपनी एंट्री ले चुके थे। ओके, तो आप बोल सकते हैं कि टाइटन को भी हमने आज देखा और एनालिसिस के अकॉर्डिंग टाटा टाइटन भी मेरा एक सही वे में ही गया है और टाटा मोटर्स भी एक सही वे में ही चला था। ओके, तो ये दो स्टॉक्स थे जिन्होंने अच्छा मूव दिखाया हमको, एक अच्छी दिशा में इन्होंने वर्क किया। So thank you and weekend है, अपना वीकेंड आप एंजॉय कीजिए, अपनी फैमिली अपने फ्रेंड्स को समय दीजिए। और अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में किसी एक अच्छे स्टॉक के साथ और एक अच्छे मूव और अच्छी एनालिसिस के साथ। So we will meet again and happy weekend.